हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है इसमें दे रखा था displacement time graph of a moving particle is shown below, the instantaneous velocity of the particle is negative at the point. और गाइस हमें यहाँ पे ग्राफ दे रखा है डिस्प्लेसमेंट और टाइम के बीच में, और हमसे पूछ रखा है कि किस पॉइंट पे जो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है पार्टिकल की वो नेगेटिव है, और हमें यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो गाइस क्या करेंगे, हम एक लाइन खींचेंगे। मान लीजिए मैंने एक लाइन खींची जो सी से पास कर रही है, फिर एक लाइन खींचूंगा तो डी से पास कर रही होगी, फिर एक खींचूंगा जो ई से पास कर रही होगी, ई वाले पॉइंट को कट कर रही होगी, फिर मैं एक लाइन खींचूंगा जो एफ वाले पॉइंट को कट कर रही होगी और पास कर रही होगी, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये लाइन ड्रॉ कर दी है, ड्रॉ कर दी है। अब हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि कौन सी लाइन है वो टाइम वाले एक्सिस से 90 से ज़्यादा, 90 डिग्री से ज़्यादा का एंगल बना रही है, ठीक है। और गाइस जो मैं बता रहा हूँ वो मैंने सब यहाँ लिख दिया, ठीक है। और हम जानते हैं कि जो v होता है वो किसके इक्वल होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। और यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम होता है ग्राफ में, तो आप देख सकते हैं अगर मैं ये निकालूंगा, ये हो जाएगी हमारा डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। तो अगर देखा जाए कि ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये मेरा हो जाएगा परपेंडिकुलर के इक्वल, और जो टाइम है ये हो जाएगा हमारा बेस के इक्वल। तो हम जानते हैं कि जो परपेंडिकुलर अपॉन में बेस वो हमारा टेन थीटा के इक्वल होता है। और हम जानते हैं कि अगर टेन थीटा की वैल्यू 90 डिग्री से ऊपर जाती है, मान लीजिएगा 120, 150 और 135, तो यहाँ जो टेन थीटा की वैल्यू आती है वो आती है नेगेटिव में, ठीक है गाइस। तो इसीलिए जो हमारा व्यू हो जाएगा वो भी नेगेटिव होगा। और हम देख सकते हैं कि जो लाइन ई वाले पॉइंट को कट कर रही है उसका एंगल जो है वो 90 डिग्री से ज़्यादा है। इसका मतलब क्या होगा कि जो ई वाले पॉइंट पे पार्टिकल की जो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है वो नेगेटिव होगी। इसीलिए जो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन है वो होगा फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि ई पॉइंट पे। और गाइस अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछेगा। Thank you guys.